हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे reasoning की पंद्रह अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में, इसीलिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। इस वीडियो में आपको किस तरीके के प्रश्न के बारे में बताएंगे दोस्तों, जैसे कि प्रश्न हम लोग के सामने दिया है, प्रश्न है दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज है। यहाँ पर जो आकृति हमारे पास बना है देख रहे हैं, इस आकृति में टोटल कितना त्रिभुज है, इसके लिए चार ऑप्शन दी गई है। और भी प्रश्न है, श्रृंखला को पूरे करें, जैसे चार से यहाँ पर नौ बना है, नौ से बीस बना है, बीस से तैंतालीस बना है, तैंतालीस से क्वेश्चन मार्क बनेगा, और उसी प्रकार क्वेश्चन मार्क से एक सौ पचासी कैसे बना है, इसके लिए भी चार ऑप्शन दी गई है, ठीक है। और ये पार्ट नंबर हम लोगों का दोस्तों पचहत्तर है, ठीक है। जिसने पार्ट नंबर चौहत्तर तक नहीं देखे हैं तो इस चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए, या फिर कम इसका एक प्लेलिस्ट हमने बना दिया है, वहां पर जो सारा ही वीडियो आपको वहां पे मिल जाएगा, बिल्कुल सीक्वेंस बाय सीक्वेंस मिलेगा। वहां से सारे वीडियो को आप लोग देखिए, क्योंकि जितना भी क्वेश्चन है सारे इंपॉर्टेंट और मज़ेदार प्रश्न को हमने इस वीडियो में शामिल किया है मेरे दोस्त। तो आइए दोस्तों देखते हैं पहले नंबर प्रश्न से। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने रैंकिंग से लिया गया है और प्रश्न क्या कह रहा है ध्यान से देखिए। कह रहा है बयालीस विद्यार्थियों की एक कक्षा में कामता का क्रम ऊपर से सोलहवां है तो अंत से उसका क्रम क्या है, यही हम लोगों को बताना है मेरे दोस्तों। तो सबसे पहले आपको एक फार्मूला बताता हूँ, इसके लिए एक फार्मूला होता है यहाँ पर जो हम लिख देते हैं, जैसे कुल व्यक्ति की संख्या निकालना है ना, यहाँ पर लिखते हैं कुल व्यक्तियों की संख्या निकालना है तो हम क्या करेंगे जानते हैं आप, कुल व्यक्ति की संख्या बराबर फॉर्मूला होता है कुल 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 व्यक्ति की संख्या निकालने के फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है मेरे भाई, दायां प्लस बायां माइनस वन होता है, दायां प्लस बायां, दायां प्लस बायां माइनस वन हमारा फॉर्मूला होता है, ठीक है। इस फॉर्मूला पर हम इसको टिक करें, क्वेश्चन को बनावेंगे। कुल व्यक्ति कितना है, बयालीस है, तो इसको हम बराबर के इस साइड में रखेंगे मेरे दोस्त, बिल्कुल सही बात है। कुल व्यक्ति कितना है, बयालीस, तो बयालीस ऐसे ही ठीक है। या यहाँ देखो दायां के जगह पर क्या दे दिया है, ऊपर से, कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर हो नीचे हो सब में यही फार्मूला लगता है, ठीक है। ऊपर से कितना है तो दायां को मान लो ऊपर से सोलह, ठीक है। दायां से कितना हो गया मेरे भाई, दायां से हो गया सोलह, बहुत बढ़िया। प्लस बायां से निकालना है यानी नीचे से निकालना है, तो इसको हम मान लेते हैं लेफ्ट, बायां ही मान लेते हैं, एल से लेफ्ट, लेफ्ट मतलब बायां, माइनस वन। अब देखो मेरे भाई, यहाँ पर इनको कैसे सॉल्व किया जाएगा। जो माइनस का वन है ना, वो बराबर के ई साइड में आएगा तो प्लस का वन हो जाएगा, और जो सोलह इधर प्लस का है बराबर के ई साइड आएगा तो यह माइनस का हो जाएगा। बात को पकड़ रहे हैं। चलिए, तो यहाँ हो जाएगा कितना, ई हो जाएगा बयालीस, और एक उधर से आ जाएगा तैंतालीस, अब माइनस सोलह ऐसे ही ठीक है। अब बराबर में इधर लेफ्ट, लेफ्ट मतलब यानी नीचे से बोलो या लेफ्ट बोलो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब यहाँ पर इसको लेफ्ट को ही नीचे ही मान लो, चलो नीचे से अब निकाल दो। देखो तैंतालीस में से सोलह घटा दो, वही तुम्हारा आंसर हो जाएगा। तैंतालीस में से सोलह घटाओगे तो कितना बचेगा, ऐसे तुम घटा लो एक एक करके। तीन में से छः जाएगा नहीं तो एक कैरी लेगा, तो तेरह में से छः जाएगा सात बचेगा, यहाँ बचा तीन, तीन में से एक जाएगा दो बचेगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सत्ताईसवा, यानी नीचे से उसका क्रम सत्ताईसवा है। ऑप्शन नंबर चार इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट। दी गई आकृति में कुल कितने त्रिभुज है? दी गई आकृति में कुल कितना त्रिभुज है मेरे दोस्त? बहुत इंपॉर्टेंट एसएससी का फेमस क्वेश्चन मेरे भाई। सबसे पहले मैं आपको एक कंसेप्ट सिखाता हूं, देखो ध्यान से। बेसिक त्रिभुज काउंट कैसे करते हैं। एक बॉक्स है, अगर इस कोना से इस कोना पे ई कोना से ई कोना पे मिला दे, हम आपसे पूछे इस फिगर को थोड़ा देर के लिए भूल जाइए आप, इसमें कितना त्रिभुज है तो आप कैसे काउंट करेंगे? इसको काउंट करेंगे आप, हम आपको ट्रिक बताता हूँ। इसको नंबरिंग करेंगे, एक दो तीन चार, सबसे बारह नंबर क्या आया है? चार आया है। तो ये जो चार आया है ना, बस इसी का डबल कर दो, चार दूनी आठ त्रिभुज इसमें हो जाएगा। आठ त्रिभुज कैसे कैसे एक काउंट करके आपको मैं <clears throat> कंसेप्ट भी बता देता हूँ। देखो आपकी आंखों से एक दो तीन चार त्रिभुज तो बेसिक दिख रहा होगा, बहुत बढ़िया। अब देखो यहाँ पर ये दोनों को मिलाने के बाद एक बारह त्रिभुज ई बना, बिल्कुल सही बात। अच्छा जस्ट इसके नीचे भी तो एक बन रहा है, तो दो तो यहाँ से आ जाएंगे, दो आ जाएंगे यहाँ से, समझ रहे हैं, दो आ जाएंगे यहाँ से प्लस, और देखो और एक यहाँ से बन रहा है, एक और चार को मिलाने के बाद एक नया त्रिभुज बन रहा है, और दो और तीन को मिलाने के बाद यहाँ से एक और बन रहा है, तो दो इसमें और जुट जाएगा। तो चार दूनी आठ, चार और दो छः और दो, यहाँ से भी आठ त्रिभुज आ गया कि नहीं। यही ट्रिक इसमें डबल डबल त्रिभुज बनता है, इसीलिए इसको डबल कर दिया जाता है मेरे दोस्त। ठीक है, तो इस पॉइंट को विशेष रूप से ध्यान रख के अब तुम इस क्वेश्चन को समझो। तो यही जो यहाँ से ई पार्ट है ना, इसी पार्ट को हमने नीचे बनाया है। यहाँ पर देख रहे हैं दो पार्ट ऐसा है, इस कोना से यहाँ पर, ई कोना से यहाँ पर, ई कोना से यहाँ पर, ई कोना से यहाँ पर लाइन खींची गई है। इसमें कितना त्रिभुज आ रहा है, आठ त्रिभुज आ रहा है। तो यहाँ से देखो इसको नंबरिंग करो, एक दो तीन चार, यानी इतना वाले भाग से कितना त्रिभुज आ जाएंगे, यहाँ से आ जाएंगे आठ त्रिभुज, आ जाएंगे, बहुत बढ़िया, आठ त्रिभुज तो यहाँ से आ जाएंगे। अच्छा मेरे दोस्त, आठ त्रिभुज यहाँ से भी आ जाएंगे, ठीक है। तो आठ और आठ कितना हो जाएंगे, सोलह हो जाएंगे। आठ और आठ कितना हो जाएंगे, सोलह प्लस। अब देखो मेरे भाई यहाँ पर, अब देखो कि और नया त्रिभुज कौन कौन सा बन रहा है। पहले जो देखो इतना भाग तो हमने काउंट कर लिया है और इतना भाग हमने काउंट कर लिया है, जो बचा है उसको काउंट करो। अब सोलह त्रिभुज हो गया, एक त्रिभुज ई हो जाएगा, एक एक दो एक तीन हो गया, एक ई वाला चार हो गया, एक ई वाला पाँच हो गया, एक ई वाला छः हो गया, तो छः त्रिभुज तो और आ जाएंगे। सोलह तो इसमें हमने निकाल रखा है, और छः त्रिभुज और जुट जाएंगे, छः त्रिभुज और जुट जाएंगे। अब देखो मेरे दोस्त कि यहाँ पर एक्स्ट्रा त्रिभुज कौन कौन बन रहा है। एक्स्ट्रा का मतलब कि यहाँ पर दो तीन आकृति को मिलाने के बाद कौन सा नया नया त्रिभुज बन रहा है उसको जांच करो मेरे दोस्त। देखो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर एक त्रिभुज ई वाला बन रहा है, एक्स्ट्रा बन रहा है कि नहीं, एक ई वाला बन रहा है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। एक त्रिभुज यहाँ से बन रहा है और एक त्रिभुज ऐसा ही यहाँ से बन रहा है, बन रहा है, एक त्रिभुज ऐसा ही यहाँ से बन रहा है, तो दो तो ए आ जाएंगे और जस्ट इसके ऊपर भी दो और बनेंगे। देखो कौन कौन सा, दो तो यहाँ से आ गया है, एक देखो एक तो ई वाला आ गया आया, आ एक इधर से आ एक इधर से, दो तो यहाँ से आ जाएंगे, तो दो इसमें लिख लेते हैं। और देखो यहाँ पर तुम इसको जब काउंट किए हो, ऐसा ही त्रिभुज ऊपर से भी तो बनेगा, यहाँ पर बनेगा, यहाँ पर बनेगा, बिल्कुल बनेगा। ऐसा त्रिभुज यहाँ पर भी तो बन रहा है, देख बन रहा है, तो दो त्रिभुज यहाँ से आ जाएंगे। अब देखो और दो त्रिभुज एक्स्ट्रा बनेंगे, कौन कौन, वो आपको नहीं दिख रहा होगा मेरे दोस्त, थोड़ा सा मैं हिंट दूंगा, खटाक से दिख जाएगा आपको, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए। देखो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर ई बारह वाला त्रिभुज नहीं बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है, एक नीचे से एक जस्ट ऊपर से, दो त्रिभुज और बन रहे हैं, समझ रहे हैं, दो त्रिभुज और बन रहे हैं। अब इनको ऐड कर दो, ये दो त्रिभुज नहीं दिख रहा था आपको, देखो कितना सिंपल सा आकृति है, दो त्रिभुज यहाँ से। अब इसको ऐड कर दो, कितना हो जाएगा, सोलह अच्छे बाईस, बाईस दो चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस। तो इस आकृति में टोटल अट्ठाईस त्रिभुज हो जाएंगे, जो ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है मेरे दोस्त, ठीक है। इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन तीन नंबर, ध्यान से देखिए, कह रहा है A B C D E पांच मित्र ए बी से छोटा है पर ई से लंबा है। बहुत रैंकिंग का ए भी क्वेश्चन है मेरे दोस्त। पांच व्यक्ति हैं तो पांचों को बैठाएंगे, पहला व्यक्ति सबसे ऊपर, दूसरा व्यक्ति, उसके बाद तीसरा व्यक्ति, उसके बाद यहाँ पर आ जाएगा चौथा व्यक्ति, यहाँ पर आ जाएगा पांचवा व्यक्ति। जो सबसे लंबा होगा वो सबसे ऊपर एक नंबर को माना जाएगा, आज जो सबसे छोटा होगा वो सबसे नीचे आएगा। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है ए बी से छोटा है पर ई से लंबा है। देखो जो ए है वो बी से छोटा है, ठीक है, पर ई से लंबा है, पर ई से लंबा कौन है, ए। ए जो है वो बी से छोटा है पर ई से लंबा है। तो एक पॉइंट हमने यहाँ से यहाँ से लेकर यहाँ तक तो हमने बना लिया अलग से। अब देखो सी सबसे लंबा है, सी सबसे लंबा है, सी सबसे लंबा है। क्वेश्चन को समझ रहे हैं, सी जो है सबसे लंबा है तो सी सबसे ऊपर आ जाएगा, बहुत बढ़िया। सी सबसे लंबा है तो सी ऊपर आ जाएगा, बहुत बढ़िया। आगे क्वेश्चन कहता है डी बी से थोड़ा छोटा है, जो डी है देखो जो डी है वो बी से थोड़ा छोटा है, बी से नीचे आ जाएगा। वह डी बी से थोड़ा छोटा है, वह ए से थोड़ा लंबा है, यानी डी जो है बी से थोड़ा छोटा है लेकिन ए से थोड़ा सा लंबा है तो ए से ऊपर आ जाएगा। तो हमारे पास इस दो पॉइंट को उठाकर इन दोनों पॉइंट को उठाना है और इसमें क्वेश्चन को फिल करना है। इस दो हिंट को उठाइए और इसमें रखिए। देखो यहाँ बी से बी से नीचे कौन है, डी, बी से नीचे यहाँ पर आ जाएगा डी। यहाँ देखो इसको हम सजाएंगे तो बी आ जाएगा यहाँ पर, बी से नीचे आ जाएगा कौन, डी, डी से नीचे यहाँ पर आ जाएगा ए, ए से नीचे आ जाएगा ए। चार व्यक्ति हैं और चारों को यहाँ पर सीक्वेंस से बैठा दो। बी यहाँ पर नहीं बैठ सकता क्योंकि नीचे तीन नहीं आ सकते, बी यहाँ नहीं बैठ सकता, हमारी मजबूरी हो गई बी को यहाँ पर वहीं बैठाना। बी यहाँ पर बैठ जाएगा, यहाँ पर डी आ जाएगा, यहाँ पर ए आ जाएगा, उसके बाद में ई आ जाएगा। हम लोगों से क्वेश्चन क्या पूछा गया है मेरे भाई, क्वेश्चन पूछा गया है तो ए से लंबा, क्वेश्चन पूछा गया, ध्यान से देखिए, ए से लंबा पर बी से छोटा कौन है। देखो ए से लंबा होना चाहिए लेकिन बी से छोटा, ए से लंबा है डी और बी से छोटा है डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। समझ रहे हैं, जो ए से लंबा और बी से छोटा है और डी को ऑप्शन नंबर चार में रखा गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन चार हो जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे साथियों, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, कह रहा है यदि दी गई संख्या इतना में प्रथम और द्वितीय अंक का तृतीय और चतुर्थ अंक, पांचवें और छठे अंक इत्यादि अतः परिवर्तन करते हैं तो दाहिने ओर से गिनने पर छठा अंक कौन सा होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन को समझिए पहले मेरे प्यारे साथियों। क्वेश्चन कह रहा है इसमें पहला और दूसरा नंबर को आपस में चेंज कर दो, तीसरा और चौथा को चेंज कर दो, पांचवा और छठा को चेंज कर दो। यही क्वेश्चन का लॉजिक है मेरे दोस्त, ध्यान से देखेंगे। यहाँ पर जो नंबर दिया गया है पाँच और आठ है ना, क्या नंबर है मेरे भाई, यहाँ लिखते हैं। नंबर दिया गया है पाँच, उसके बाद में है आठ, पाँच आठ, उसके बाद में नौ, फिर चार, तीन, दो, सात, उसके बाद छः, एक, उसके बाद क्या है चार है। इस क्वेश्चन में करना है क्या कि पहला दूसरा को चेंज कर देना, ये पहला है ये दूसरा है, तो दूसरा चला जाएगा पहला के स्थान पे, पहला चला जाएगा दूसरे के स्थान पर, यही इसका लॉजिक है। तो इसमें होगा क्या, चेंज करने के बाद आठ आ जाएगा यहाँ पर, पाँच आ जाएगा यहाँ पर। बहुत बढ़िया। अब इस दो इस पॉइंट में देखो, इसको तो तुम चेंज कर दिए, इसमें देखो नौ और चार में नौ के जगह पर आ जाएगा चार और चार के जगह पे चला जाएगा नौ। बहुत बढ़िया। अब इन दो में देखो दो आ जाएगा पहले, तीन आ जाएगा बाद में। इन दो में देखो छः आ जाएगा पहले, सात आ जाएगा बाद में। यहाँ पर देखो चार, एक और चार में चार आ जाएगा पहले, एक आ जाएगा उसके बाद। अब देखो मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है कि दाहिने तरफ से गिनने पर छठा अंक कौन सा होगा। देखो ये जो नंबर लिखा हुआ है इसका दायां बायां नहीं होता है, जो हमारा दायां वो इसका भी दायां, और जो हमारा बायां वो इसका भी बायां। समझ रहे हैं, हमारा बायां इधर है तो इधर ही बायां होगा, हमारा दायां इधर है तो दायां इधर ही दायां होगा। तो दाहिने तरफ से छठा को काउंट कर लेना है। अब काउंट करो मेरे प्यारे साथियों, काउंट करो। <clears throat> पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा अंक कौन सा है, दो आ गया। छठा अंक है दाहिने तरफ से गिनने पर मेरे भाई दो आता है, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा सही। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करें मेरे दोस्त। यहाँ पर देखो जो आकृति दी हुई है इसका दर्पण प्रतिबिंब बताना है क्या बनेगा। तो ध्यान से देखेंगे मेरे प्यारे साथियों, दर्पण प्रतिबिंब में एक्चुअल होता है क्या, ध्यान से देखो। दर्पण प्रतिबिंब में जो राइट होता है वो चेंज हो जाता है लेफ्ट में और लेफ्ट चेंज हो जाता है राइट में। बस एक ही पॉइंट को ध्यान में रखिए, ऊपर नीचे सेम रहता है। कहने का मतलब ध्यान से सीखिए, जब हम लोग अपना चेहरा दर्पण में देखते हैं तो हमारा दायां चेंज हो जाता है बायां में, और जो बायां चेंज हो जाता है दायां में, ऊपर नीचे सेम रहता है। सिमिलरली इसका जब हम लोग प्रतिबिंब बनाएंगे मेरे साथियों तो कैसे बनेगा ध्यान से देखेंगे, एक बॉक्स तो बनेगा।
यहाँ पर आर जो है आर हो जाएगा इस, इस तरह से आर बनेगा, ई बन जाएगा इस तरह से, उसके बाद ए ज्यों का त्यों रहेगा, ठीक है। और जो डी है वो मेरे भाई इस प्रकार से बन रहा है। डी किस प्रकार से बनेगा ध्यान से देखिए, और मिटा कर बारह कर देते हैं, इसको बॉक्स को मिटा ही देते हैं। चलो बॉक्स को मिटा ही देते हैं मेरे प्यारे साथियों, बॉक्स को मिटा ही देते हैं। आर बन जाएगा इस तरह, उसके बाद बनेगा ई इस प्रकार से, उसके बाद ए बन जाएगा इस प्रकार से, उसके बाद जो डी है ना मेरे भाई, डी बन जाएगा आई से। अब देखो ऐसा कौन सा ऑप्शन में रखा गया है भाई, ऐसा ऑप्शन कौन सा रखा गया है, नीचे में आर दे दिया है इसीलिए ऑप्शन बी गलत। नीचे में <clears throat> ध्यान से देखेंगे डी ज्यों का त्यों दे दिया है नीचे में, इसीलिए ऑप्शन ए गलत। अच्छा डी ज्यों का त्यों ऑप्शन सी में भी दिया, बचा क्या ऑप्शन डी, यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर, और हूबहू ऑप्शन डी में दिया गया है मेरे प्यारे साथियों। समझ रहे हैं, यहाँ पर दिख रहे हैं जैसे हूबहू ऑप्शन नंबर डी में मैचिंग कर रहा है, बस इस, इसको अब छोटा बॉक्स में बंद कर देंगे और एक बड़ा बॉक्स में बंद कर देंगे, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है दिए गए शब्द को शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। शब्दकोश का मतलब होता है मेरे दोस्त डिक्शनरी, यानी जो वर्ड दिया गया है इसको डिक्शनरी पैटर्न में अरेंज करो कि सबसे पहले कौन वर्ड आएगा, उसके बाद कौन आएगा, उसके बाद कौन आएगा, उसके बाद कौन आएगा, ठीक है। देखो आप लोग आजकल तो आजकल तो गूगल पे आप लोग सर्च मार लेते हैं कि जैसे कुछ भी, जैसे यहाँ पर <clears throat> मेजर मेयर है ना, यहाँ पर मेयर को अगर वर्ड को मालूम चलना कि इसका मतलब क्या हो तो आप गूगल पे सर्च मार लेते हैं। लेकिन मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप कभी डिक्शनरी उठा कर देखना, उसमें जितना भी लेटर ए से होगा ना वो सबसे पहले आएगा, जितना भी लेटर बी से होगा वो उसके बाद आएगा, जितना भी लेटर सी से होगा उसके बाद आएगा। यानी अल्फ़ाबेट के अनुसार वर्ड को अरेंज किया जाता है डिक्शनरी में। वही क्वेश्चन है कि इस वर्ड को डिक्शनरी पैटर्न में हमें चेंज करना है, तो चेंज करते हैं। चलो सबसे पहले यहाँ पर जो भी वर्ड दिया गया है इसमें पहले कौन आएगा, इसको अल्फ़ाबेट के अनुसार ही हम बता सकते हैं। तो देखो यहाँ पर एम ए वाई इसमें भी है, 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 एम ए वाई, यानी तीन लेटर के आधार पे तो हम नहीं बता सकते हैं कि कौन पहले आएगा। लेकिन मेरे प्यारे साथियों तीसरा जो वर्ड है वाई पर ही खत्म हो चुका है, जो तीसरा वर्ड है वाई पर ही खत्म हो चुका है, इसका मतलब सबसे पहले तीसरा नंबर वाला वर्ड आएगा। बहुत बढ़िया। अब देखो हमारे पास जो चार वर्ड बचा इसमें पहले कौन आएगा, बाद में कौन आएगा, यही बताना। अब देखो पहला वर्ड में वाई के बाद में ओ है, दूसरा वर्ड में वाई के बाद में बी है, पांचवा वर्ड में वाई के बाद एफ है, चौथा वर्ड में वाई के बाद एस है। ये बताइए इसमें सबसे पहले कौन आता है मेरे भाई? देखो ओ बी एफ और एस, इस सबसे पहले बी वाला वर्ड आएगा, जो बी है अल्फाबेट में पहले आता है, इसका मतलब दूसरा वर्ड आ जाएगा इसके बाद। अब देखो ओ, इसमें बचा ओ, इसमें बचा एफ, इसमें बचा एस, इसमें कौन आएगा पहले? तो एफ वाला जो वर्ड है ना ये आ जाएगा पहले, यानी पांचवा वर्ड इसके बाद आ जाएगा। इसके बाद ओ आएगा कि एस आएगा मेरे भाई? उसके बाद पहले आएगा ओ, यानी पहला वर्ड आ जाएगा, उसके बाद आएगा चौथा वर्ड। अब देखो ये कौन सा ऑप्शन में इसको रखा गया है, तीन दो पाँच, तीन दो पाँच, एक और चार, ऑप्शन नंबर सी में रखा गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सही। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि इस क्वेश्चन को भी आपको समझ में आ गया होगा। कैसे किए हैं आप जरूर समझ लिए होंगे। किसी भी भाई को दिक्कत हो कमेंट करके अपने भैया से जरूर पूछिएगा मेरे प्यारे साथियों। अच्छा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो ना तो वीडियो को जरूर लाइक करके अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, जिस प्रकार 12 से 60 का रिलेशन है उसी प्रकार 16 से क्वेश्चन मार्क के साथ में रिलेशन है, और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन आएगा। अब देखो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, यहाँ पर 12 से बनाया गया है क्या, 60 बनाया गया है। उसी प्रकार हम लोग 16 से यहाँ पर क्वेश्चन मार्क के वैल्यू को हम लोग आराम से बता सकते हैं कि यहाँ पर क्या आएगा। देखो जिस प्रकार 12 का रिलेशन 60 के साथ बना दिया गया है उसी प्रकार 16 का रिलेशन क्वेश्चन मार्क के साथ में होगा। यहाँ पर क्या लॉजिक है, बड़ा ही मजेदार लॉजिक है और झाकास लॉजिक है। कैसे देखो यहाँ पर 12 है, 12 से 60 बनाना है, तो यहाँ पर देखो 12 से 60 बनाने के लिए क्या करना होगा, 12 को गुना करना होगा 5 से। अच्छा ये 5 कहाँ से आया मेरे भाई, ये 5 कहाँ से आया? देखो यहाँ पर क्या ये नंबर क्या है, 12 है। यहाँ पर ये 12 है ना, इसका आधा करो, 12 का आधा कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा। और इसमें से माइनस वन करो, 6 में से माइनस वन करेंगे 5 हो जाएगा। इसी 5 से गुना किए है। समझ रहे हैं कि 5 कहाँ से आया है, 5 आया है मेरे साथियों, 5 आया है। इस बारह का कर दो आधा, तो 12 का आधा हो जाएगा 6, और 6 में से एक घटा दो तो 5 से गुना करने के बाद 60 आ जा रहा है। उसी प्रकार 16 से क्वेश्चन मार्क हम लोग बना देंगे, तो यहाँ पर किन से गुना करना होगा, 16 का कर देंगे हम सबसे पहले आधा, 16 का आधा कितना हो जाएगा, 8 हो जाएगा। लेकिन इसमें से माइनस वन करना है, सोलह आठ हो जाएगा आधा, अब माइनस वन करेंगे तो 7। अब गुना कर दो, किन से मेरे प्यारे साथियों, सात से गुना कर दो, क्योंकि आधा करने के बाद जो नंबर आएगा उसमें से माइनस वन करने के बाद गुना किया जा रहा है। तो सोलह गुना सात कितना हो जाएगा, सोलह सत एक सौ बारह। इस क्वेश्चन का right answer option number B हो जाएगा सही। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि ये क्वेश्चन में थोड़ा सा लॉजिक उटपटांग था, बट हमने आसानी से समझ रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी भाई को कोई दिक्कत नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, जिस प्रकार राजस्थान का जो संबंध है वो जयपुर से है, ठीक उसी प्रकार मेघालय का संबंध क्वेश्चन मार्क के साथ में है। तो यहाँ पर देखेंगे इसमें क्या लॉजिक है इस क्वेश्चन में। मेरे प्यारे साथियों, हम सभी कोई बहुत बढ़िया तरीका से जान रहे हैं कि राजस्थान की जो राजधानी है वो जयपुर है। राजस्थान की जो राजधानी है वो जयपुर है। उसी प्रकार मेघालय की राजधानी कहाँ है मेरे प्यारे साथियों? मेघालय का राजधानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा शिलोंग है। मेघालय की राजधानी कहाँ है? ऑप्शन बी शिलोंग। समझ रहे हैं, जिस प्रकार राजस्थान की राजधानी जयपुर है उसी प्रकार मेघालय की राजधानी शिलोंग है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सही। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, जिस भाई ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए अभी जाके सब्सक्राइब करेंगे, और जिस भाई ने सब्सक्राइब कर लिया उसको दिल से धन्यवाद। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आई जे के एल और एम पांच दोस्त, के की आय एल की आय से ज़्यादा है किंतु एम की आय से कम है। बहुत बढ़िया, जे की आय सबसे कम है, आई की आय के की आय से कम है, किसकी आय सबसे अधिक है? देखो यहाँ पर ये भी रैंकिंग का क्वेश्चन है, तो इसको कैसे हम बनाएंगे ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन में पांच गो मित्र है, तो सबसे पहला व्यक्ति जो होगा ऊपर आएगा, उसके बाद दूसरा, उसके बाद में आ जाएगा तीसरा, उसके बाद में चौथा, उसके बाद में पांचवा। यानी सबसे जो बेसी आय होगा ऊपर आएगा, सबसे जकर कम आय होगा वो नीचे आएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, के की आय एल की आय से ज़्यादा है। देखो जो के की आय है वो एल की आय से ज़्यादा है किंतु एम की आय से कम। किंतु का प्रयोग फर्स्ट नाम के लिए होता है। जो के की आय है एल की आय से ज़्यादा है किंतु एम की आय से कम है, मतलब के जो है एल से ज़्यादा आय रखता है लेकिन एम से कम रखता है, तो के से ऊपर आ जाएगा एम। बहुत बढ़िया, एक पॉइंट तो हमारे पास ए है, अलग से इसको हमने हिंट के फॉर्म में लिख लिया। आगे क्वेश्चन कहता है जे की आय सबसे कम है, जे की आय सबसे कम है मेरे दोस्तों, जे आ जाएगा सबसे नीचे। ठीक है, जे की आय सबसे कम है तो जे आ जाएगा नीचे। आई की आय, आई की आय के की आय से कम है, यहाँ पर देखो जो आई है उसका आय, आई की आय के की आय से कम है, तो इसको दो पॉइंट यहाँ पर हमने रख लिया है। अब देखो मेरे प्यारे साथियों, इस दोनों को मिला लो, दोनों को मिला के यहाँ पर भर दो, तो दोनों को मिलाएंगे तो देखो सबसे ऊपर में आएगा एम, एम के बाद में आएगा के, इसके अनुसार आ के के नीचे आ जाएगा मेरे भाई आई, के के नीचे आ जाएगा आई, उसके बाद में आ जाएगा एल। अब इस चार को उठा के इसमें बस पुट कर दो तो यहाँ पर आ जाएगा एम, यहाँ पर आ जाएगा के, यहाँ पर आ जाएगा आई, यहाँ पर आ जाएगा एल। क्वेश्चन ने क्या पूछा है, किसकी आय सबसे अधिक है मेरे भाई, कौना के आय सबसे अधिक है, किसकी आय सबसे अधिक है? तो सबसे ऊपर में कौन आया है मेरे भाई, एम आया है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number D हो जाएगा सही, ठीक है, क्योंकि एम की आय सबसे अधिक है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला क्वेश्चन है दस नंबर, किसी कूट भाषा में, कूट भाषा में जैसे H A double M E R को आठ हैज डबल छः डॉलर स्टार के रूप में कूटबद्ध किया गया और डिस्ट्रिक्ट को सात एंड पाँच एक स्टार एंड दो वन के रूप में कूटबद्ध किया गया, उसी कूट भाषा में यहाँ पर M E R C I का कोड क्या होगा हम लोगों को यही बताना है। तो मेरे प्यारे साथियों इसको हम सबसे पहले यहाँ पर लिखते हैं। यहाँ पर क्या है एच, उसके बाद में क्या है एच ए, एच ए, उसके बाद डबल एम है, है ना, डबल एम ई आर। इनका उसने कोड क्या किया है, कोड किया है आठ, उसके बाद में हैज है, आठ के बाद हैज है, हैज डबल छः है, बहुत बढ़िया, डबल छः है, बहुत बढ़िया। उसके बाद में क्या है, डॉलर है, उसके बाद में क्या है, स्टार है, है ना। उसी प्रकार मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर और भी कोड क्या चीज़ क्या किया गया है, और भी कोड किया गया है, ध्यान से देखेंगे। यहाँ पर D I D I S, उसके बाद T R I C T, इनका उसने कोड किया है, क्या कोड किया है, सात, उसके बाद में डॉलर, सात डॉलर पाँच और एक है, उसके बाद में स्टार है, उसके बाद फिर से ये डॉलर नहीं है मेरे दोस्त, एंड है, डॉलर नहीं है, एंड है, एंड है, एंड है, डॉलर नहीं है, एंड, उसके बाद में पाँच है और एक है, फिर से स्टार है, स्टार के बाद में क्या है, एंड फिर से आ गया, एंड है, उसके बाद में दो है, उसके बाद में वन है। और हम लोगों से फाइनली पूछा गया है मेरे साथियों कि M E R C I का कोड क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत सिंपल कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन है। कॉमन कोडिंग जैसे एच का कोड आठ दिया गया है, ए का कोड हैज दिया गया है, एम का कोड छः, एम का कोड छः, ई का डॉलर, are का स्टार। और देखो यहाँ पर डी का सात दिया है, आई का एंड दिया है, एस का पाँच दिया है, टी का एक दिया है, आर का स्टार दिया है, आई का डॉलर दिया है, सी का दो दिया है, टी का वन दिया है। अच्छा, ये कैसे मालूम चला कि कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन है मेरे भाई, कैसे मालूम चला? ऐसे मालूम चला, देखो ध्यान से।
यहाँ पर तुम्हारे सामने नजर में आ रहा है कि यहाँ देखो, यहाँ दो बार एम है तो दोनों एम का जो कोड है वो सेम है। यहाँ देखो, उसके बाद यहाँ आई का कोड आई है, यहाँ भी आई का कोड, आई का कोड एंड है, यहाँ भी आई का कोड एंड है। इनसे मालूम चल गया, चला कि नहीं मेरे भाई, चला कि नहीं। यहाँ देखो आर का कोड स्टार है, दूसरे में भी आर का कोड स्टार है, तो यहाँ से मालूम चला। ऐसे मालूम हम लोग लगा लेते हैं कि यह कॉमन कोडिंग का क्वेश्चन है। अब देखो यहाँ M E R C I का कोड तुम आसानी से निकाल सकते हो। देखो एम का कोड क्या हो जाएगा, देखो एम का कोड क्या लिखा गया है, एम का कोड यहाँ पर लिखा गया है छः, तो एम का कोड आ जाएगा छः, बहुत बढ़िया। उसके बाद में ई है, ई का कोड क्या है, ई का कोड है मेरे भाई क्या, डॉलर, ई का कोड है डॉलर, तो यहाँ पर आ जाएगा डॉलर, बहुत बढ़िया। उसके बाद में क्या है, आर है, आर का कोड क्या है, आर का कोड है स्टार, तो उसके बाद में आ जाएगा मेरे भाई स्टार आ जाएगा, बहुत बढ़िया। उसके बाद में है सी, सी का कोड क्या है, सी का कोड है दो, यहाँ आप देख रहे हैं सी का कोड है दो। उसके बाद में क्या है, आई, आई का कोड क्या है, आई का कोड है एंड, तो यहाँ पर एंड आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा एंड। अब देखो इसको किस ऑप्शन में रखा गया है मेरे भाई, कौन सा ऑप्शन में रखा गया है, छः डॉलर स्टार दो डॉलर, छः डॉलर स्टार दो, छः डॉलर स्टार दो एंड, दो के बाद में क्या आना चाहिए, एंड आना चाहिए, जो ऑप्शन नंबर सी में हूबहू मैच कर गया। यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे बहादुर। चलिए अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट था, इस क्वेश्चन को आपने अच्छे से समझा ना मेरे भाई। जिस भी भाई को नहीं समझ में आया होगा ना, कमेंट करके हमसे जरूर पूछेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, एक लड़की पूरब दिशा में मुंह करके खड़ी है, बहुत बढ़िया बात है। वह घड़ी के सूर्य के चलने के विपरीत दिशा में, घड़ी के सुई के चलने के विपरीत दिशा में 45 डिग्री पर मुड़ी, फिर वो घड़ी के सुई के चलने के दिशा में 180 डिग्री घूम जाती है। अब उसका मुंह किस दिशा में? देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई। जब हम लोग पेपर पे डायरेक्शन बनाते हैं तो इस प्रकार से बनाते हैं। पेपर पे डायरेक्शन बनाते हैं तो ऊपर में उत्तर होता है, नीचे में दक्षिण होता है, दाहिने बगल में पूर्व होता है, बाएं बगल में पश्चिम होता है। समझ रहे हैं? अच्छा, यहाँ पर एक बात समझाना पड़ेगा, उत्तर और पूर्व के बीच में कितना डिग्री का कोण बनता है? 90 डिग्री का, यानी किन्हीं भी दो दिशाओं के बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है। अब देखो चार उपदिशा और होती है, कौन कौन सी, ध्यान से देखो, चार उपदिशा कौन कौन होती है। उत्तर और पूर्व के बीच वाले दिशा को उत्तर पूर्व बोला जाता है, दक्षिण पूर्व के बीच वाला दिशा को दक्षिण पूर्व कहते हैं। अच्छा, दक्षिण पश्चिम के बीच वाले दिशा को दक्षिण पश्चिम कहते हैं मेरे भाई। अच्छा, उत्तर और पश्चिम के बीच वाले दिशा को उत्तर और पश्चिम कहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आगे तुम इसमें तुम करना क्या होगा मेरे दोस्त, कि यहाँ पर जो व्यक्ति जिस डायरेक्शन में घूम रहा है उसको घुमाते चलेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है एक लड़की पूरब दिशा की ओर मुख करके खड़ी है, वह घड़ी के चलने के विपरीत दिशा में 45 डिग्री पर मुड़ जाती है। वह लड़की पूरब दिशा में खड़ी है, यानी पूरब दिशा में वह पहले से खड़ी है इस दिशा में, ठीक है। घड़ी के चलने के दिशा में वह 45 डिग्री मुड़ती है। घड़ी चलता है हम लोगों को बाएं से दाहिने की तरफ, ठीक है, बाएं से दाहिने की तरफ घड़ी चलता है, लेकिन घड़ी के चलने के विपरीत दिशा, विपरीत दिशा का मतलब दाहिने से बाएं मुड़ जाना है, यानी दाहिने से बाएं मुड़ना। तो पूरब दिशा में वह 45 डिग्री घड़ी के चलने की विपरीत दिशा में घूमेगी, तो यहाँ पर उत्तर और पूर्व डायरेक्शन में आ जाएगी, क्योंकि इन दोनों के बीच में 45 डिग्री का कोण बनता है। बहुत बढ़िया। अब देखो यहाँ पर वो उत्तर पूर्व दिशा में दूसरी बार में वो यहाँ पर आ गया। अब वह 180 डिग्री फिर घड़ी के सुई के चलने की दिशा में 180 डिग्री पर मुड़ जाती है। घड़ी जिस प्रकार चलता है उस प्रकार 180 डिग्री वह मुड़ती है। तो यहाँ घड़ी जो चलता है वो उत्तर पूर्व दिशा में चलता है। 180 डिग्री उसको मुड़ रहा है किस डायरेक्शन में, घड़ी के चलने की दिशा में। तो यहाँ से 180 डिग्री जस्ट अपोजिट में आ जाएगा, यानी दक्षिण पश्चिम दिशा में आ जाएगी। इसका right answer option number D हो जाएगा सही, ठीक है। देखो 180 डिग्री दक्षिणावर्त मुड़ो या 180 डिग्री वामावर्त मुड़ो, 180 डिग्री दाहिने से बाएं मुड़ो या फिर बाएं से दाहिने मुड़ो, अपोजिट डायरेक्शन में चला जाता है व्यक्ति। तो उत्तर पूर्व का अपोजिट हो जाएगा दक्षिण पश्चिम, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों एक क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई। यहाँ देखेंगे हम लोग कि चार से नौ कैसे बना है, नौ से बीस कैसे बना है, इस सभी को देखना है। चार से क्या बना है, नौ बना है, ठीक है। नौ के बाद में क्या है, बीस है, बीस के बाद में क्या है, तैंतालीस है, तैंतालीस के बाद में क्या है, क्वेश्चन मार्क है। इस क्वेश्चन मार्क के बाद में क्या है, एक सौ पचासी है। तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा, यही हम लोगों को जांच करना है। इसमें क्या लॉजिक है उसको देखेंगे। चार से नौ कैसे बना है, देखो जो चार है ना, चार से नौ कैसे बना है। चार को अगर हम दो से गुना कर दें और प्लस वन कर दें तो चार दूनी आठ और एक नौ बना देगा। बहुत बढ़िया। नौ से बीस कैसे बना है, इसको दो से गुना कर दें आप प्लस हम दो कर दें, नौ दूनी अठारह दो बीस बन जाएगा। उसी प्रकार बीस से यहाँ तैंतालीस कैसे बना है, इसको भी दो से गुना करके प्लस का हम तीन कर देंगे तो तैंतालीस बन जाएगा। उसी प्रकार तैंतालीस को दो से गुना करके यहाँ प्लस का चार करना होगा। क्या है, सब में दो से तो गुना हो रहा है, देखो ध्यान से, सब में गुना दो से हो रहा है, लेकिन मेरे भाई पहले दो से गुना हुआ प्लस वन, दूसरी बार प्लस दो, तीसरी बार प्लस तीन, तो अगली बार प्लस चार होगा। तो तैंतालीस गुना दो छियासी, छियासी में चार को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा मेरे भाई, नब्बे हो जाएगा। अब क्या करेंगे, नब्बे को दो से गुना करेंगे मेरे भाई, नब्बे को क्या करेंगे हम, नब्बे को दो से गुना करेंगे आप प्लस पाँच कर देंगे। नब्बे को दो से गुना करेंगे एक सौ अस्सी में पाँच जोड़ देंगे तो एक सौ पचासी बिल्कुल बनेगा। इसका मतलब ये बात सेटिस्फाइड हो गया, तो यहाँ पर आंसर में क्या आएगा, नब्बे आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सूर्य, ग्रह, बृहस्पति, ये तीनों के बीच में सही बेनारे को बताना है कि क्या होगा। देखो हम सभी जानते हैं कि जितना भी बृहस्पति ग्रह, बृहस्पति है वह एक क्या है, ग्रह है। सूर्य एक तारा है। तो इनके बीच में कैसा बेनारेख बनेगा, देखो सबसे पहले एक बृहस्पति आएगा, ठीक है, ये बृहस्पति यह ग्रह के भीतर में आ जाएगा और सूर्य अलग बन जाएगा। ये क्या है, ये जो है मेरे भाई ये सूरज है, क्योंकि सूरज एक तारा है। ये हो गया सूरज। ये वाला सर्किल क्या है, ऊपर वाला यह ग्रह है। अच्छा ये नीचे वाला क्या है, ये नीचे वाला है मेरे भाई क्या, बृहस्पति। शॉर्ट में ही लिख देते हैं बृहस्पति, यह बृहस्पति है। तो इसका आंसर ऐसा कौन सा ऑप्शन में दिया है, ऐसा ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है मेरे भाई। ठीक है, यहाँ जो बृहस्पति है वो ग्रह के भीतर आएगा, क्योंकि सारे बृहस्पति ग्रह है तो ग्रह के भीतर में आ जाएंगे और सूर्य इनसे अलग बनेगा। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का आंसर देगा मेरे दोस्त। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है हमारा चौदह नंबर क्वेश्चन, कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति को पूरा करेगी? कौन सी उत्तर आकृति प्रश्न आकृति को पूरा करेगी? यहाँ पर जो खाली स्थान है यहाँ पर कौन सा आकृति आएगा, यही हम लोगों को जांच करना है। तो ध्यान से देखेंगे, यहाँ पर एक सर्किल बनेगा ऐसे, एक लाइन खींचा जाएगा साफ ऐसे, और एक लाइन खींचा जाएगा ऐसे। ऐसा कौन सा ऑप्शन में दिया है, देखो ऐसा इसमें दो लाइन नहीं दिया है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा एक गलत हो गया। अच्छा यहाँ पर गलत ऑप्शन भी इसलिए होगा क्योंकि ये जो सर्किल है ना मेरे भाई, ई कोना पे होना चाहिए। तो ई कोना पे कौन सा ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर डी में दिया है। इस क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक है, कितना आसान क्वेश्चन है मेरे दोस्त, ऐसे बनाना होता है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, यदि माइनस का अर्थ है जोड़, गुना का अर्थ है भाग, भाग का अर्थ है गुना और प्लस का अर्थ है घटाना, तो इस समीकरण का मान को बताना है। चलिए, जहां माइनस है उसके स्थान पे क्या लेना है, प्लस लेना है। गुना जहां भी है उसके स्थान पे क्या लेना है, भाग लेना है। जहां भाग है उसके स्थान पे क्या लेना है, गुना लेना है। अब प्लस का स्थान पे क्या लेना है, प्लस के स्थान पे माइनस लेना है। अब इन समीकरण को हल करना है। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर क्या है, पच्चीस है, उसके बाद में प्लस है तो प्लस के जगह पर हम लोगों को क्या लेना है, माइनस। कितना आ गया, उसके बाद में आ गया चौवन, चौवन के बाद में क्या है, गुना, तो गुना के जगह पे भाग आ जाएगा छः, माइनस के जगह पे प्लस बीस, भागा के जगह पे गुना। अब इनको हम सॉल्व कर देंगे। मेरे भाई ध्यान से देखिएगा, इसको सॉल्व कीजिएगा बोडमास के तरीका से। बोडमास क्या कहता है, सबसे पहले भाग का काम होगा, बहुत बढ़िया, पच्चीस ऐसे ही ठीक है, माइनस चौवन को जब हम छः से भाग करेंगे, चौवन को जब हम छः से भाग करेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, प्लस बीस और गुना कितना, दस। अब हम इनको सॉल्व करेंगे आगे, यहाँ देखेंगे पच्चीस ऐसे ही ठीक है, समझ रहे हैं, पच्चीस ऐसे ही ठीक है, ठीक है, पच्चीस मेरे भाई ऐसे ही ठीक है। उसके बाद में क्या है, पच्चीस के बाद में है माइनस नौ, ऐसे ही ठीक है, इसको गुना कर दो, दो गुना दस कितना हो, बीस गुना दस कितना हो जाएगा, दो सौ। अब करेंगे क्या, जो प्लस वाला है उसको एक साथ जोड़ेंगे, जो माइनस है उसको घटाएंगे, तो दो सौ में पच्चीस जुटेगा कितना हो जाएगा, दो सौ पच्चीस, इसमें से नौ को घटा देंगे, दो सौ पच्चीस में से नौ को घटाएंगे कितना होगा मेरे भाई, कितना होगा, पंद्रह में से नौ जाएगा छः बचेगा, ग्यारह बचा, यहाँ एक बचा, एक हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा दो, दो सौ सोलह इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। और दो सौ सोलह किस ऑप्शन में दिया है भाई, ऑप्शन नंबर सी में दिया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा सही। कितना आसान क्वेश्चन था मेरे दोस्त, ठीक है। चलिए, तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इन सारे प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीका से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकॉन को ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। ओके दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।